IndiaTV, आपकी आवाज।
देखिए, मुझे ये लगता है कि इस देश की जनता ने ऐसे लोगों के हाथ में देश की सत्ता दे दी जिनका उनकी जिंदगी के जुड़े मुद्दों से कोई लेना देना नहीं। 105 रुपए में डीजल बिक रहा है, सत्तानवे रुपए में, एक सौ पाँच रुपए में पेट्रोल बिक रहा है, सत्तानवे रुपए में डीजल का दाम हो गया। हर दिन स्लो पॉइजन देते हैं, सुबह उठिए 80 पैसे बढ़ गया, 80 पैसे बढ़ गया। ये क्या है? अ, आज इस देश के लोगों को सोचना पड़ेगा कि अगर बीजेपी से महंगाई से छुटकारा पाना है इस सरकार में तो उसका एक ही फॉर्मूला, इनकी जमानत जब्त कराओ। हिमाचल में इनकी जमानत जब्त हुई, चुनाव हारे, तुरंत पूरे देश में इन्होंने डीजल पेट्रोल का दाम कम कर दिया। जैसे ही चुनाव जीत गए दोबारा इन्होंने महंगाई बढ़ा दी। तो इसका मतलब कि महंगाई अगर कंट्रोल कराना है आपको भारतीय जनता पार्टी की सरकार से, मोदी जी से, तो उनको चुनाव में हराना पड़ेगा। अगर ये चुनाव जीतते जाएंगे तो इनके मन में अहंकार रहेगा। आज आप देखिए, किसी चीज से मतलब नहीं, ना महंगाई पे बात करते हैं, ना एजुकेशन पे बात करते हैं, ना हेल्थ पे बात करते हैं, ना आम आदमी की जिन, ना किसानों के आ, आ, आमदनी दोगुना करने पर बात करते हैं। कोई मतलब ही नहीं है। और लोगों ने भी इनको जिता दिया तो इसलिए और दिमाग खराब हो गया। अगर ये यूपी हार गए होते, दूसरे राज्यों में चुनाव हारते, तो इनका दिमाग ठीक रहता, तब ये महंगाई बढ़ाने की हिम्मत नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं इस बात के बारे में लोगों को भी सोचना होगा कि कैसे लोगों के हाथ में देश की सत्ता दे दी। लूटने की खुली छूट, लूट की खुली छूट, बर्बाद कर रहे हैं इस मुल्क को, महंगाई से कमर तोड़ रहे हैं आम आदमी की।
ये दूसरा मुद्दा है क्रिमिनल प्रोसीजर है जो कल पार्लियामेंट में पास हुआ, आपने उसके खिलाफ अपनी बात रखी और यहाँ तक कहा कि आप अगर आज सत्ता में है, कल कोई और सत्ता में होगा आपके खिलाफ।
देखिए, ये मूर्ख, ये मूर्ख बनाने का बिल है। आप मुझे बताइए, आप क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन करके रख लें। विजय माल्या भाग गया दस हजार करोड़ लेके, नीरव मोदी भाग गया बीस हजार करोड़ लेके, नितिन संदेसरा भाग गया छह हजार करोड़ लेके, ललित मोदी भाग गया तीन हजार करोड़ लेके। उसको ला पाए आज तक हिंदुस्तान में? आइडेंटिफिकेशन करके रखते हो और उसके बाद हिंदुस्तान से भगा देते हो उनको। तो मैंने ये सवाल उठाया कि भाई पचास करोड़ से ज्यादा जिसके ऊपर कर्ज है उसका पासपोर्ट जब्त कर लो, हिंदुस्तान छोड़ के भागने नहीं पाएगा। कम से कम उसकी संपत्ति जब्त कर पाओगे। उसका साढ़े दस लाख करोड़ रुपए का एनपीए है हिंदुस्तान की सरकार के ऊपर। साढ़े दस लाख करोड़ रुपए इस देश की जनता का पैसा बैंकों से निकालकर लूट लिया चंद पूंजीपतियों ने। साढ़े दस लाख करोड़।
कोई चिंता है सरकार को? रोज ऐसे नए ड्रामे करने हैं जिससे असली मुद्दा पीछे हो जाए, महंगाई का मुद्दा पीछे हो जाए, शिक्षा का मुद्दा पीछे हो जाए, बेरोजगारी का मुद्दा पीछे हो जाए, किसानी का मुद्दा पीछे, तो यही ड्रामा है इनका। आप कर लो क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन, करते रहो। इससे क्या होगा? झगड़े शुरू होंगे। तुम गुजरात में भी मुकदमा लिखोगे, तुम्हारे खिलाफ बंगाल में लिखा जाएगा। तुम दिल्ली में हमारे खिलाफ लिखोगे, फिर कोई पंजाब में आपके खिलाफ शिकायत दे देगा। ये सर 21 मुकदमा मेरे ऊपर लिखा उत्तर प्रदेश में। मैं कोई क्रिमिनल हूं? राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लिख दिया मेरे ऊपर बाबा जी ने, पार्टी का दफ्तर बंद करा दिया हमारे। तो ये जो कल जो का पास हुआ है कानून, ये सिर्फ और सिर्फ अपने पॉलिटिकल अपोनेंट जो हैं, जो अपोजिशन के लीडर हैं, उनके ऊपर इस्तेमाल करने के लिए बना है।
सरकार का कहना है, सरकार का दावा है कि इससे जो अपराध हो रहा है उसको रोकने में मदद मिलेगी, क्योंकि अपराधी की पहचान पहले से हो।
सारे अपराधी तो इन्हीं के यहां भरे हुए हैं, कैसे अपराध कम करेंगे? जो भाजपा में शामिल हो जाता है वो गंगोत्री से नहा के आ जाता है। कितने बड़े बड़े माफिया, गुंडे, चोर, बेईमान सब भरे हुए हैं इन लोगों ने। ये दूर करेंगे अपराध? गुंडों की फौज जिन लोगों ने अपनी पार्टी में भर रखा है वो अपराध दूर करेंगे? तो ये सब फालतू की बातें हैं, इनको अपोजिशन के लोगों को क्रश करना, इसलिए कानून लेके आए।